जब भी हम इंग्लिश लिट्रेचर को पढ़ने के लिए बैठते हैं या इंग्लिश लिट्रेचर के किसी भी सफर का को शुरू करते हैं तो कई बार ये confusion होता है कि ह कहां से शुरू हुई थी और कैसे शुरू हुई थी कैसे शुरू हुआ होगा ये इंग्लिश का सफर और इस लिट्रेचर के सफर को समझने के लिए हमें सबसे पहले किन चीजों को समझना चाहिए तो देखते हैं चलते हैं आज से शुरू करते हैं History of English Literature में Different Ages की सिरीज तो लीजे शुरू करते हैं आज से Ages की सिरीज यही वो Age है जहां से आप British English Literature या British Literature को शुरूआत मान सकते हैं English Literature की शुरूआत Anglo Section Age से ही होती है तो इसको समझना बहुत जरूरी है फिर जाएंगे हम Anglo Normans में और फिर उसके हिसाब से आगे बढ़ेंगे सबसे पहले सवाल उठता है कि Anglo Section Age को Anglo Section क्यों कहते है तो अगर हम मैप को उठाएं जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है अगर हम मैप को उठाएं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर इस मैप में देखे कि जो England है उसके और इसके बीच में जो दूसरा जो लेंड है इधर एक साइट आप देख रहे हैं कि आपको मिल रहा है पूरा Roman Empire था जो और एक साइट पूरा दूसरा लगा हुआ जो लेंड है वहाँ different tribes रहती थी और बीच में North Sea था और उधर Baltic Sea था साइट पर जहाँ पर आपको देख रहा है last corner और इन बिल्कुल corner पर देखिए यहाँ पर जहाँ पर एक hooks type का shape है यहाँ पर तीन जातियां जो हैं वो रहती थी tribes जो बहुत ही warrior जातियां थी और tribes होते वैसे भी बहुत rough and tough है तो इन लोगों का यह था कि यह pagan gods को मानते हैं इनके वहाँ नेचरल चीजों को पूझा जाता है नेचर की power को पूझा जाता है अगर आपको इनको ज़्यादा समझना हो तो Vikings एक series है नेट्फिक्स में आपको जरूर देखनी चीए तो उससे आपको जरूर आइडिया मिलेगा कि pagan gods क्या और किस तरीके के इनके belief होते हैं यह लोग खुद को भी sacrifice कर सकते हैं अपने लिए अपने gods की इच्छा के लिए और यह लोग किसी भी हद तक जा सकते हैं God को खुश करने के लिए और basically यह लोग बहुत ही bold होते हैं और बहुत ज़्यादा powerful और strong होते हैं तो यह तीन tribes में एक angels थे corner पर देखिए एक है यहाँ पर आपको दिखाया हुए map में जो दूसरे हैं वो sections हैं और तीसरी जर्मिनिक tribes कहलाती थी और तीसरा last में Baltic के पास देखिए अगर आप तो वहाँ पर आपको jutes दिखेंगे तो यहीं से शुरू होती है इधर देखिए North से उधर North Sea से इधर आपको England दिख रहा है जिसका एक हिस्सा मैंने Britain's Roman कह रखा है Britano Roman भी कहते हैं और दूसरा हिस्सा उपर वाला जो छूटा हुआ है दूसरे color में उसको हम Britans कहते थे या फिर उसको दूसरे को कहते थे हम Romano Britons भी कहते थे इस वाले इससे को ऐसा क्यों कहते थे यह भी आओंगा तो यह जो तीन tribes है इनका नाम कैसा आदे को Angel जो है वो Angul नाम से शुरू हुआ है Angul भी कह सकते और हम Angul भी कह सकते और Angul का मतलब होता है एक ऐसा Hook इसके दो रीजन होते हैं Critic बताते हैं एक Hook जैसे जिस जगह पर ये Angels और Section आपको दिख रहे हैं वो basically S-A-X, S-A-X word, Sex word या फिर S-E-A-X, Seeks word इन से बना है और इसका मतलब होता है Sword यानि कि तलवार ठेक है तो यह दो चीजे हैं इनका मेनिंग अगर कभी आ गया तो Angul से या Angul से आया है जिसका मतलब है Hook और Sections का मतलब है Sword तो इन tribes ने England में हमला किया और England के जो North Sea से लगाओ इलाका है सबसे पहले वहीं से हमला करेंगे तो जब इन्होंने हमला किया तो आखिर क्या चीज थी कि ये tribes ने यहाँ पे हमला किया और इस से पहले तक क्यों नहीं किया ये question सबसे ज़्यादा mind में आता है तो देखे बड़ा जबरदस political scenario है क्या चीज थी किस से पहले इन्होंने हमला नहीं किया इसका reason ये है कि जो Britain जहाँ पे मैंने रोमेनो बिर्टेन लिख रखा है वो पूरा empire रोमन समराज जी के कबजे में था और वहां रोमन soldiers, रोमन knights और रोमन सारे जो आप कह सकते हैं powerful इनके रोमन समराज जी के representative यहाँ थे और आप जानते हैं कि रोमन समराज जी सबसे ज़्यादा रोमन empire powerful और सबसे ज़्यादा civilized और सबसे बड़ी आर्मी और सबसे ज़्यादा area वाला था जिसने बहुत सारी जगों को colonize कर रखा था तो बिर्टेन भी उनमें से एक था जो रोमन empire के पूरे काबू में था तो तब उस रोमन empire की power के वज़े से इसकी और कोई आँख उठा के नहीं देखता था तो यही कारण था कि अभी तक angels, sections और jutes ने यहाँ पर हमले नहीं किये थे अब क्या हुआ कि हमला क्या अब इस बात पर आते अब यह हुआ कि रोमन empire जो कि आपको इस साइड दिख रहा है नौर्थ के वो बहुत बड़ा empire जो था उसमें उसका fall हो गया fall of the roman empire हुआ और वो किसके हातों हुआ और roman empire कैसे दूसरे राजा के हात में चला गया और किस तरह roman समराजी का पतन हो गया यह fall कैसे हुआ इस पर बात करते तो अगर हम history को सोचे तो आपको आप देखेगा history में लिखा 24 अगस्त 24 अगस्त 410 यह time था 410 AD इसमें क्या था एक राजा था जिसका नाम था एलरिक और वो राजा था एक जाती का जो great kingdom उससे माना जाता था और बहुत लेकिन Romans से जादा बड़े राजी नहीं थे वो लेकिन एक राजा था जो Romans पर बुरी नजर रखता था Romans समराजी पर वो विजी गॉट्स होने कहते हैं तो king of विजी गॉट्स ठीक है इन्हों ने हमला किया Romans समराजी पर और Romans समराजी में इस समय खुद में बहुत अंतरदन चल रहा था क्योंकि वहाँ पर बहुत ज्यादा पावर्फुल लोग नहीं मौजूद थे तो इसका क्या हुआ है इसका परणाम कि Elric ने इस पर हमला किया और जोरदार हमला किया और ये वो वक्त था जब 800 सालों से चला रहा Romans एमपायर पूरी तरीके से नेस्तनाबूत कर दिया गया, it was fallen in the hand of Elric और Elric ने उसमें कबजा जमा लिया और पूरा रोमन समराजी फॉरेन राजा के हाथ में चला गया, Elric और पूरा रोमन आर्मी और जितने उससे जुड़े वे बाकी लोग थे, वो वहाँ से भाग निकले, अब जब Anglo sections यह पर आज आते हैं, Jutes तो उतना पावरफुल इसको नहीं cover कर पाते England को, लेकिन Anglo sections, जो Angels और sections हैं, इन लोगों ने वहाँ पर पूरा cover कर दिया है, काफी area, तो अब इनके आने से क्या हुआ, क्या जो रोमन एम्पायर का जो legacy चले आ रही थी, या उनका जो culture और उनका जो सारा Britons लोग follow कर रहे थे, क्या वो continue होने हो ला था, बिलकुल नहीं, Anglo sections ने अपने pagan beliefs की वज़े से Christianity की धज्यां उड़ा दी, और यहां तक कि वो Roman Empire को और उसकी यादों को रखने में कोई खास interest दिखाने वाले नहीं थे, तो उनोंने सबसे पहले इनकी rocky buildings, पत्थरों से बनी मि attack किया है यहां पर, ठीक है, 410 के लगबग, और तब से लेके 1500 साल से उपर, यानि 597 AD तक, 597 AD तक, यहां Christianity का लगबग कोई खास निशान नहीं रहा, Christianity सिर्फ Britons लोग ही मानते थे, और यह लोग अपने pagans पर ही believe करते थे, और कोई चीज ऐसी नहीं हूँ जिससे Christianity को बारा लेकिन 597 में, सेंट ओगस्टाइन का आगमन हुआ, ब्रिटेन के अंदर, और उन्होंने फिर से Christianity को revive करने की कोशश की, और उन्होंने इतने बढ़िया तरीके से, इसको लोगों के बीच रखा, और इतना प्रचार प्रसार किया सेंट ओगस्टाइन, इसलिए famous हैं, कि जो Anglo sections जो अब ब्रिटेन के साथ घुल मिल गए थे ये Anglo sections और उनके cultures पर भी interest ले रहे थे, उनकी चीज़ों को भी सीख रहे थे, और Christianity को भी थोड़ा-थोड़ा समझ रहे थे, वो इनसे convince हुए और Christianity का फिर से आगमन शुरू हुआ, and that date was 597, Saint Augustine was responsible for bringing और reviving the Christianity during the Anglo section era, और ये देखिए, बाद में क्या हुआ, जो kingdoms थे, वो सब kingdoms में भी divide होने लगे, और इस तरीके से Anglo sections में भी सबसे powerful जो kingdoms उभर के आए, वो चार थे, एक था Northumbia, एक था Murcia, एक था East Angelica, एक था Wessex, इसमें Wessex सबसे powerful था, जबकि 9th century तक, यानि लगबग 980 आने तक, ये चार बड़ रूंबिया, ठीक है, मरसिया, और East Angelica and Wessex, Wessex was the most powerful, बाद में अभी यहाँ फिर attack होगा, जो Vikings का होगा, और Vikings जब आएंगे, तो केवल एक Wessex ऐसा empire है, जो Vikings के attack में भी survive करेगा और उनको हरा देगा, जबकि बाकी कबजे में आ जाते हैं, तो Anglo section का ये जो पूरा आपका र 1066 तक चला, ये लोग बड़े powerful लोग होते थे, physical जो achievement और physical activities और heroism को बहुत पसंद करते थे, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, और इस समय जो है, इसी लिए ये pagan God को भी पूछते थे और Christianity को शुरू में नहीं मानते थे, लेकिन बाद में धीरे-धीरे मानने लगे थे, Old English ही मैं जो है, जो पुरा native बोलते थे उस समय Old English, उसी में Anglo sections भाषा जो है mix हो गई, और वो एक तरीके से English का और cocktail बन चुका था, लेकिन ये सारी चीजे जो भाषा मानी जाएगी उस समय इन सब के mixture वो Old English ही कही जाती है, और इस तरीके से ये इनका पूरा एक background था, जिस त बात आती है कि इन सब beliefs के चलते, क्या उस समय का कुछ literary period रहा होगा, कुछ साहित्ति बना होगा या literature कुछ जो हमें समझना चीए, जिसका आगे literature से connection होगा, तो literature के इस बात को जानने के लिए आप देखते रहिए, और इसका second part जो आपको कल मिलेगा, उसमें हम बात करेंगे English section के literature की, ठीक है, तो दोस्तों विदा लेता हूँ, और आशा है कि इस series को आप enjoy करेंगे, और इससे बढ़िया notes आप बना सकते हैं, और एक crystal clear आपका vision बनता रहेगा, जिससे आप बाकी की तयारी भी करते रहेंगे, thank you, have a nice day, keep subscribing and liking, thank you.